बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाया जी Brazilian Lemonade, बहुत ही रिफ्रेशिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। ਇਹ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੀਮੂ ਨੂੰ ਕੱਦੂਕਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਕ੍ਰਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਇਹਦੇ ਛਿਲਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਗਲਾਸ ਨੂੰ ਡੈਕੋਰੇਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਗਲਾਸ ਦੇ ਐਜ ਗਿੱਲੇ ਕਰ ਲਏ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਨੂੰ ਡੁਬੋ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਇਆ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸਾਡਾ ਗਲਾ ਗਲਾਸ ਜਿਹੜਾ ਡੈਕੋਰੇਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਰਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਤੇ अगला काम शुरू करने हैं। ये जी मैंने अपना जग जो है वो ग्राइंडर पे, मशीन के ऊपर लगा दिया, ग्राइंडर मशीन पे। एक जग पानी का लिया जी, आधा हम अब डालेंगे, आधा बाद में। ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੰਜ ਲੀਮੂ ਸਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੀਸਿਸ ਕੱਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੀਜ ਕੱਢ ਲਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜੱਗ 'ਚ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਸਲਾਈਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਐਂਡ 'ਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਂਗੇ डेकोरेशन ਵਾਸਤੇ, ठीक है जी। अब हम इसके अंदर डालेंगे आधा जग पानी और ये देखें जी आधा जग पानी मैंने डाल दिया है। ये इतने अच्छे लीमू लग रहे हैं ना, रिफ्रेशिंग ही बहुत है लीमू तो। और ਇਹ ਜੀ ਇੱਕ ਕੱਪ ਚੀਨੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। और जब पानी पियो तो याद करो प्यास हुसैन की। ਇਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ muharram ਦੇ ਡਰਿੰਕ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਐਜ਼ ਏ niyaz ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ, ਸਾਢੇ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ ਦਾਂਗੀ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਚਲਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਸਲ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਛਿਲਕੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੱਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਟੇਸਟ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਰਿਕੁਆਇਰ है, ठीक है जी। अब ये तीन मिनट में देखें बिल्कुल रेडी हो गया और अब हम इसको छान लेंगे और मैं आपको छान के दिखाती हूँ। देखिए छिलके इसके कैसे आ रहे हैं। ये, ये देखें जी, मैं अभी इसको छानती हूँ। ये देखें, यानी कि इसका अंदर का जो पल्प है ना वही इसके अंदर यूज़ हुआ है, छिलके बच गए हैं। अगर हम मुसलसल चलाएंगे तो ये छिलके कट होके फिर एक कड़वा हो जाएगा। ਇਹ ਜੀ ਇੱਕ ਕੱਪ ਅਸੀਂ condensedmilk ਲਿਆ। condensedmilk ਦਾ ਆਈ ਬਟਨ ਮੈਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ recipe ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ ਔਰ ਬਣਾਓ, ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ condensedmilk ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, कोई मसला नहीं। इसको मैं विस्क नहीं कर रही, बस सिर्फ मिक्स कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा हिलाना नहीं है। बस ये देखें, मिला, मेरा मकसद इसको मिक्स करना है, ठीक है जी। अब जो मेरे पास आधा जग पानी का बच गया था वो हम इस अपने पिचर के अंदर ऐड कर रहे हैं। ये देखें, और बर्फ़ तो काफ़ी सारी डलनी है, जितना ठंडा होगा उतना ही ये ज़्यादा मज़ेदार लगता है। ये देखें मैंने कितनी एक बोल भर के जो है वो मैंने बर्फ़ का डाला है। और अब ये जो हमारा जो ड्रिंक बनाया ना मैंने, इसको मैं तकरीबन एक डेढ़ ग्लास मैंने बचा लिया। हमारे इस पिचर के लिए इतना काफ़ी है, मीठा बिल्कुल परफेक्ट होगा। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੇਸਟ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਦੇਖ ਲੈਣਾ, ਅਗਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਪਾ ਲੈਣਾ, ਅਗਰ ਘੱਟ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਾ ਲੈਣਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ है। चलिए डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखें जी, जो मैंने स्लाइसेस आपके सामने दिखाए थे ना आपको कटे हुए, वो हम इसके अंदर शामिल कर रहे हैं। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਗਲਾਸ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪਿਚਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਔਰ ਅੱਛਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆ ਰਹੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਰੰਗ ਦੂਧੀਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਹ condensedmilk ਪਾਇਆ। दूसरा condensedmilk हैवी होता है और वो नीचे बैठ जाता है, तो आपने इसको हिलाना है तो इसने परफेक्ट जो है ना टेस्ट देना है। चलिए अब मैं गिलास, ये देखें जी कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और इसको बनाएं, लोगों की प्यास बुझाएं और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सब की जो हाजात हैं वो पूरी करें। ये देखें कितना ज़बरदस्त ड्रिंक बना हुआ है। बनाएंगे तो सबको पसंद आएगा। niyaz के तौर पर बांटें, ख़ुद पिएँ। और जब भी ये पानी पीते हैं हम तो हमेशा imamhussain अलैहिस्सलाम की प्यास को ज़रूर मद्देनज़र रखना चाहिए। कैसे उन्होंने मुश्किल वक्त में अपना ख़ानदान प्यासा हमारी खातिर लुटा दिया। यूट्यूब पे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।